एंटीलिया केस अब महाराष्ट्र सरकार के लिए एक चुनौती बन चुकी है। लगातार सोशल मीडिया पर महाराष्ट्र सरकार को लेकर तमाम तरह की टिप्पणियां की जा रही हैं। आज महाराष्ट्र के गृह मंत्री को हटाए जाने की खबर पूरे दिन चलती रही। इसी बीच दिल्ली में महाराष्ट्र के गृह मंत्री Anil Deshmukh और शरद पवार के बीच क्या बातचीत हुई, उस पर चर्चा करेंगे। दूसरे नंबर पर बात करेंगे फटी जींस वाले मुद्दे पर। आज उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने इस बयान पर माफी मांग ली है। वहीं मिस मेरठ रह चुकी उनकी पत्नी ने कहा है कि इनके बयान को गलत तरीके से लिया गया है। सबसे आखिरी में बात करेंगे कोरोना को लेकर। आंकड़ों के जरिए जानेंगे कि किन राज्यों में कोरोना की स्थिति खराब हो चुकी है। वहीं पंजाब में स्कूल और कॉलेज को बंद करने का आदेश दे दिया गया है। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम जनता जंक्शन शो। सबसे पहले बात करेंगे महाराष्ट्र में चल रहे विवाद को लेकर, जिसके बारे में पूरे देश के अंदर चर्चा हो रही है। आज के दिन इस बात की चर्चा होती रही कि क्या Anil Deshmukh को महाराष्ट्र के गृह मंत्री के पद से हटा दिया जाएगा। आज महाराष्ट्र के मंत्री Anil Deshmukh ने दिल्ली में एनसीपी प्रमुख शरद पवार से मुलाकात की। यह अंदाजा लगाया जा रहा था कि एनसीपी प्रमुख से मुलाकात के बाद इस चीज का निर्णय लिया जा सकता है कि उन्हें पद से हटाया जाएगा या नहीं। दिल्ली में शरद यादव से मुलाकात के बाद Anil Deshmukh ने कहा कि अंबानी विस्फोटक मामले में NIA और एटीएस जांच कर रही है। महाराष्ट्र सरकार इस जांच में हर संभव मदद भी पहुंचा रही है। उन्होंने कहा कि जो भी दोषी होगा सरकार उसे किसी भी कीमत पर बख्शेगी नहीं। कुछ दिन पहले ही मुंबई पुलिस के कमिश्नर Parambeer Singh को भी उनके पद से हटाया गया है। इधर महाराष्ट्र में शिवसेना खुद Anil Deshmukh पर कार्रवाई की मांग कर रही है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि अगर इस समय Anil Deshmukh पर कार्रवाई नहीं की, की जाती है तो लोगों में यह संदेश जाएगा कि अंबानी विस्फोटक मामले में केवल और केवल शिवसेना का ही दोष था। इसके पहले महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और एनसीपी प्रमुख शरद पवार की भी बातचीत हुई थी, जिसको लेकर तमाम तरह के कयास लगाए गए थे। हालांकि शिवसेना की तरफ से साफ किया गया था कि सरकार के ऊपर कोई खतरा नहीं है। हालांकि विस्फोटक मामले में जांच कर रही NIA की तरफ से अब तक यह बात सामने आई है कि सचिन वाझे, जो मुंबई पुलिस के एक ऑफिसर हैं, उन्होंने केवल पब्लिसिटी और अपनी काबिलियत साबित करने के लिए यह सब कुछ किया है। इस काम में सनील वाझे के साथ कुछ उनके खास पुलिस जवान भी शामिल थे। अब तक की जांच में यह बात सामने आई है कि वहां विस्फोटक रखे जाने में किसी आतंकी साजिश का कोई संबंध नहीं है। एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें एक शख्स पीपीई किट में दिख रहा है। अब तक जो जानकारी आई है उसके मुताबिक यह शख्स कोई और नहीं बल्कि पुलिस ऑफिसर सचिन वाझे ही है। फिलहाल जांच एजेंसी के पास सारे सबूत हैं, लेकिन अभी वह और पूछताछ करके इस साजिश में ऑफिसर के साथ और कौन लोग शामिल थे उनको गिरफ्तार करना चाहती है। फिलहाल हमें आगे इसे लेकर और क्या खुलासे होते हैं इसका इंतजार रहेगा। अब आते हैं अपनी दूसरी खबर पर। फटी जींस पर बयान देकर फंसे उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने अब अपनी गलती मांगते हुए माफी मांग ली है। उनके बयान को लेकर देश भर में विरोध किया जा रहा था, तो वहीं कई नारीवादी संगठनें खुलकर सड़क पर उतर चुकी थी। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि मेरा फटी जींस वाला बयान संस्कार के परिप्रेक्ष्य में था ही नहीं।
इसके बावजूद अगर किसी को मेरे बयान से दुख पहुंचा है तो मैं उससे माफी मांगता हूं। मुख्यमंत्री ने कहा कि मुझे फटी जींस से कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन अगर कोई जींस लाकर उसे कैंची से काटकर फाड़ दे तब मुझे ऐतराज है। आगे उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि अगर किसी को लगता है कि वह फटा जींस ही पहनेगा तो मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने जब एक कार्यक्रम के दौरान जींस को लेकर बयान दिया था, उसके बाद से लगातार महिला कांग्रेस की तरफ से उनके ऊपर हमले बोले जा रहे थे। उत्तराखंड की महिला कांग्रेस की तरफ से तो उन्हें निर्लज्ज भी बताया गया था और उनके इस्तीफे की मांग भी लगातार की जा रही है। तीरथ सिंह के इस बयान के बाद से देश भर के बड़े नेताओं ने इस पर अपना रिएक्शन दिया था। इसमें कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा भी शामिल थी। अब हालांकि तीरथ सिंह रावत ने माफी मांग ली है, लेकिन अभी भी इनके इस्तीफे की मांग को लेकर विपक्षी दलों की तरफ से लगातार हमला बोला जा रहा है। तीरथ सिंह रावत की पत्नी रश्मि ने उनका बचाव किया है। रश्मि ने कहा कि उनके बयान को गलत तरीके से दिखाया गया है। आगे उन्होंने कहा कि हमारे देश के विकास में महिलाओं का बड़ा योगदान है और यह जरूरी है कि वह अपनी संस्कृति को याद रखे। रश्मि त्यागी मिस मेरठ भी रह चुकी हैं, तो वहीं कॉलेज के दिनों से ही वह राजनीति में सक्रिय हो गई थी। खैर जो भी हो, लेकिन यह बात सच है कि देश में किसी को भी किसी का भी कपड़ा या रहने का तरीका बताने का अधिकार नहीं है। हालांकि कई बार ऐसा भी होता है कि किसी छोटे से बयान को सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा बनाकर प्रसारित कर दिया जाता है। अब आते हैं अपने तीसरे खबर पर। कोरोना के कारण देश में फिर से स्थिति बिगड़ती जा रही है। हम लगातार आपको जो भी नया अपडेट आ रहा है उसे बता रहे हैं। फिलहाल आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे उन राज्यों के आंकड़े जहां से सबसे ज्यादा कोरोना के मामले आ रहे हैं। भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने बताया है कि कोरोना के पचासी फीसदी मामले केवल और केवल देश के छह राज्यों में है। इन राज्यों में महाराष्ट्र सबसे ऊपर है। अगर आप महाराष्ट्र के बारे में बात करेंगे तो वहां की स्थिति काफी खराब है। वहीं दूसरे नंबर पर रहने वाला पंजाब महाराष्ट्र के मुकाबले काफी अच्छी स्थिति में है। इसके अलावा केरल, कर्नाटक और गुजरात जैसे राज्य भी कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रहे हैं। पंजाब सरकार ने तो एहतियातन स्कूल और कॉलेज को बंद रखने का फैसला ले लिया है। वहीं महाराष्ट्र में कोरोना की लगातार बढ़ रही संख्या को देखते हुए कई शहरों में सख्त प्रतिबंध लगाए गए हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने कहा कि अगर लोग अभी भी सचेत नहीं होते हैं तो हमें मजबूरन सख्त कदम उठाना पड़ेगा। भले ही लोगों को थोड़ा बुरा लगे, लेकिन यह हमारा कर्तव्य है। शिक्षण संस्थानों को बंद करने के साथ ही मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने नौ जिलों में नाइट कर्फ्यू को भी लागू कर दिया है। महाराष्ट्र में भी अब सरकार की तरफ से सख्ती बढ़ाई गई है। कई शहरों में अगले आदेश तक स्कूल और कॉलेज को बंद कर दिया गया है। तो वहीं दोपहर बाद से सब्जी और अन्य प्रकार के बाजारों को भी बंद रखने का फैसला लिया गया है। आज के Janta Junction शो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में किसी नई खबर के साथ। कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण झा और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।